Hello everyone, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम कुछ टिप्स और ट्रिक्स के साथ इस फुल घेरे वाले प्लाजो की कटिंग और stitching सीखेंगे। इन टिप्स को फॉलो करके ये प्लाजो एकदम परफेक्ट बनेगा, तो इसके लिए वीडियो को बिना स्किप करके देखिएगा। इस प्लाजो के लिए मैंने रेयोन का सवा दो मीटर कपड़ा लिया है और इसकी चौड़ाई डेढ़ मीटर है। इस प्लाजो के मेन दो ही मेज़रमेंट्स हैं, एक इसकी लंबाई और एक हिप मेज़रमेंट्स। तो चलिए पहले हम पेपर पे देखते हैं कि कपड़े को फोल्ड कैसे करना है। सबसे पहले कपड़े की लंबाई से इसे फोल्ड कर लेंगे। अब इसकी खुली वाली साइड से उठाकर इसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेंगे। ये फोल्ड करने के बाद जो नीचे कपड़ा बचेगा एक्स्ट्रा, ये हमारा बेल्ट में यूज़ होगा। अगर आपके प्लाजो की लेंथ थर्टी सेवन से ज़्यादा है तो इसमें जॉइंट लगेगा। जॉइंट वाले प्लाजो की कटिंग और stitching मैं अपनी आने वाली वीडियो में बताऊंगी। अब यहाँ पे हमारी हिप मेजरमेंट्स का मार्क लगेगा और इसके नीचे क्रॉच लेंथ, जितना भी आपका आसन है उसका निशान हम यहाँ से लगाएंगे। अब नीचे की तरफ यहाँ पे हमारे प्लाजो का घेर रहेगा। इन निशानों पे कटिंग करने के बाद हमारे पास दो पल्ले आ जाएंगे दोनों पाँव के। कटिंग करने के बाद प्लाजो कुछ ऐसा दिखेगा। नीचे वाली साइड ये दो पल्ले रहेंगे और ऊपर की तरफ ये बेल्ट लगेगी। तो चलिए अब हम इसकी मार्किंग और कटिंग कपड़े पे देखते हैं। कपड़े को डबल फोल्ड करने के बाद अब हम इसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेंगे और नीचे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर लेंगे। तो चलिए मैं इसका क्लोज व्यू दिखाती हूँ आपको। ये कपड़े की बंद वाली साइड है और ये कपड़े की खुली वाली साइड है। हमारी सारी मार्किंग्स खुली वाली साइड से ही होंगी। तो सबसे पहले हम लगाएंगे हिप मेज़रमेंट्स का निशान यहाँ पे। यहाँ हम हिप का चौथा भाग प्लस उसमें एक इंच की लूजिंग ऐड करेंगे। मेरे मेज़रमेंट में हिप का चौथा भाग है दस इंच और इसमें हम एक इंच की लूजिंग ऐड करके देखेंगे कि हमारा ये निशान कहाँ पे आ रहा है। अब इस निशान को गोलाई में लगाने के लिए हम यहाँ ऊपर के कोने से देखेंगे कि ये निशान कितने इंचेस पर है। मेरे मेज़रमेंट में ये निशान थर्टीन इंच पर आया है। अब मेजरिंग टेप को आगे करते हुए हम इस पूरे राउंड में निशान लगा लेंगे थर्टीन इंच पर। इस निशान पर ही हमारी कटिंग आएगी। अब इस निशान को कंप्लीट करने के बाद हम अपने आसन का निशान लगाएंगे यहाँ से। 38 इंच से 44 इंच की हिप मेज़रमेंट्स में 14 इंच का आसन परफेक्ट रहता है। बाकी आसन निकालने का फॉर्मूला मैंने स्क्रीन पर दिया है। 14 इंच के आसन में 2 इंच की हमारी बेल्ट रहेगी, तो ये निशान मैंने 12 इंच पे लगाया है। इसके बाद हम यहाँ से आसन की गुलाई का निशान लगाएंगे 2 इंच पे और इसको हम ऊपर कोने में ज्वाइन करेंगे यहाँ से। इसको हम स्ट्रेट ज्वाइन नहीं करेंगे। अगर आप इसको स्ट्रेट ज्वाइन करोगे तो हिप मेजरमेंट में ये टाइट हो जाएगा। अब आसन की गोलाई हम यहाँ से एक इंच पे डालेंगे।
तो इसके बाद हमारी कमर और आसन दोनों के निशान लग चुके हैं। अब यहाँ हम प्लाजो की लेंथ का निशान लगाएंगे। इसका फॉर्मूला मैंने स्क्रीन पर दिया है। मेरे मेज़रमेंट्स में ये थर्टी सिक्स इंचज़ है। तो ये निशान लगाने के बाद ऊपर कोने में इंच टेप को रख के हम पूरी गोलाई में ये निशान लगा लेंगे। अब यहाँ मैंने पूरी गोलाई में निशान लगा लिए हैं। अब इन निशानों पे हम कटिंग कर लेंगे। तो कटिंग करने के बाद हमारा प्लाजो कुछ ऐसा दिखेगा। प्लाजो की कटिंग के बाद हम दोनों पल्लों को कुछ देर के लिए हैंग करके रख देंगे। अभी तो ये नीचे से बिल्कुल बराबर दिख रहे हैं, लेकिन कुछ देर बाद इसके ओरे पार्ट की लेंथ ज़्यादा हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पे कुछ देर इसको हैंग करने के बाद इसका जो बॉटम पार्ट है घेरे वाला वो अनइवन सा दिख रहा है, क्योंकि प्लाजो में जितना भी ओरेप कपड़ा रहेगा वो नीचे को स्ट्रेच हो जाएगा। अब इसको इवन करने के लिए हम नीचे से ट्रिम कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्लाजो को हैंगर से निकाल के डबल फोल्ड किया हुआ है। अब इसको एक फोल्ड और लगा लेंगे हम। यहाँ दोनों पल्लों को मैंने फोर फोल्ड करके रखा है। तो देखिए मेरे मेज़रमेंट्स में ये डेढ़ इंच तक स्ट्रेच हुआ है। ये कॉटन बेस्ड फैब्रिक है, इसीलिए ये डेढ़ इंच तक स्ट्रेच हुआ है। अगर ये सिंथेटिक होगा तो ये कई बार तीन इंच से ज़्यादा भी स्ट्रेच हो जाता है। अब नीचे से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट करके बराबर कर लेंगे। अगर हम ये स्टेप फॉलो नहीं करेंगे तो जो हमारे प्लाजो का फ्लेयर रहेगा वो अनइवन सा दिखेगा और जो देखने में बिल्कुल भी अच्छी लुक नहीं देता। अब इसके बाद हम इसकी stitching कर लेंगे। stitching के लिए दोनों पल्लों की जो सीधी साइड है उसको अंदर की तरफ रखेंगे और यहाँ से ऊपर से इसको सिलाई लगा के ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ से आसन की सिलाई लगाने के बाद हम इसमें बेल्ट अटैच करेंगे। तो बेल्ट की जो चौड़ाई लेंगे हम इससे थोड़ी बढ़ा के ही लेंगे इसके घेर से। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये ली है ट्वेंटी फोर इंच और इसकी हाइट रखेंगे हम अपनी इलास्टिक का डबल प्लस डेढ़ इंच सिलाई के लिए। सबसे पहले हम बेल्ट के जो दो पीसेस हैं इस पे सिलाई लगा के ज्वाइन कर लेंगे इसको। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको ज्वाइन कर लिया है। अब इसके बाद इसको हम प्लाजो के साथ अटैच करेंगे। तो बेल्ट को हम आधा इंच आगे रखेंगे और जो आसन की सिलाई लगाई है वहाँ से अपनी सिलाई स्टार्ट करेंगे और पूरे राउंड में ये सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद हम बेल्ट के दोनों सिरों को ज्वाइन कर लेंगे यहाँ से और जो एक्स्ट्रा मार्जिन हमने रखा था बेल्ट में उसको हम यहाँ पे ट्रिम कर लेंगे। तो देखिए ये एक्स्ट्रा फैब्रिक था, अब इसको काट लेंगे और ऊपर से सिलाई लगा के हम अपनी बेल्ट अटैच कर लेंगे यहाँ से। तो देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ प्लाजो के साथ हमारी बेल्ट अटैच हो चुकी है। अब इसमें हम इलास्टिक डालेंगे। तो यहाँ मैंने दो इंच चौड़ी इलास्टिक ली है और इसकी लंबाई हम अपनी कमर से तीन इंच कम लेंगे। मेरे मेज़रमेंट्स में कमर है थर्टी टू इंचेस, उसमें से तीन कम करने के बाद ट्वेंटी नाइन इंच पे मैंने यहाँ पे एक मार्क लगा लिया है। अब इलास्टिक को हम प्लाजो और बेल्ट के जॉइंट पे रखेंगे यहाँ पे।
और ऊपर का जो फैब्रिक है इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके ऊपर से बड़े टांके की सिलाई लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये कच्ची सिलाई लगा दी है। इसके बाद हम इलास्टिक को अंदर की तरफ रखेंगे और एक्स्ट्रा मार्जिन को अंदर की तरफ रखते हुए पूरे अपने राउंड में स्टिच कंप्लीट कर लेंगे। ये इस तरीके से इलास्टिक अटैच करने से बेल्ट में बिल्कुल भी झोल नहीं आता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब सिलाई को हम दो इंच पहले ही रोक लेंगे और इसमें से जो हमने 29 इंच पे एक निशान लगाया था इलास्टिक पे, उसको खींच के बाहर निकालेंगे। अब इस निशान को हम कट कर लेंगे यहाँ से और स्टार्टिंग में जो हमने कच्ची सिलाई लगाई थी उसको निकाल लेंगे और इलास्टिक का और यहाँ से इलास्टिक को निकाल लेंगे। अब इसको हम स्टिच कर लेंगे अच्छे से। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसको स्टिच कर लिया है। अब इलास्टिक को हम बेल्ट के अंदर की तरफ रखते हुए अपना स्टिच कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये स्टिच कंप्लीट कर लिया है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी इलास्टिक अटैच हो चुकी है यहाँ पे। अब इलास्टिक को खींच के हम हर तरफ से बराबर कर लेंगे और इसके बाद हम इलास्टिक को खींच के इसके सेंटर में एक सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई लगाने के बाद हमारी इलास्टिक अच्छे से बेल्ट में अटैच हो जाएगी। तो देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ ये हमारी इलास्टिक अटैच हो चुकी है। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी। प्लाजो में बेल्ट और इलास्टिक अटैच करने के बाद अब हम इसके घेरे पे डबल फोल्ड कर लेंगे। मैंने यहाँ पे इस प्लाजो को नीचे से पीकू किया है, आप चाहें तो इसको डबल फोल्ड भी कर सकते हैं। मशीन से फिनिशिंग के साथ पीकू करने की वीडियो भी मैं जल्द ही अपलोड कर दूंगी। तो पूरे में पीकू करने के बाद अब हम इसमें दोनों पल्लों के आसन मैच करते हुए ये पूरा स्टिच कंप्लीट कर लेंगे। पूरे राउंड में यहाँ से एक इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हम ये पूरा स्टिच कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने पूरा स्टिच कंप्लीट कर लिया है और इस प्लाजो का घेर पूरे चार मीटर का है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.